सिरीज जीतने के बाद भे सूर्या ने इन खिलाडियों को किया बाहर, अब ऐसी होगी टीम इंडिया की प्लेंग 11, कप्तान सूर्या ने इन खिलाडियों को किया पांचवे T20 के लिए टीम में शामिल, पांचवे T20 के लिए सूर्या ने तैयार किये अपने 11 धुरंदर, अब रोते रोते घर लोटेंगे कंगारू और शले खिलाब 5 मैचों की T20 सिरीज में 3-1 की बड़त बना चुकी टीम इंडिया आखरी मुकाबले में कुछ बदलाव के साथ मैदान में उतरेगी इसके अलावा दक्षिन अफरीका के दोरे को धान में रखकर श्रेश अयर और दिपक चाहर के परदरशन पर भी विशेश गोर किया जाएगा भारत को दक्षिन अफरी खिलाब 10 दिसंबर से T20 सिरीज खेलनी है जिसमें अयर और चाहर की भूमी का एहम होगी अयर ने वंडे वर्लकाप में शानदार परदरशन किया था लेकिन उसले खिलाब रायपूर में उन्होंने पिछले एक साल से भी अधिक समय में अपना पहला T20 मैच खिला इस मैच में उन्होंने साथ गेनों का सामना करके केवल आटर बनाए जिसमें कोई बाउंडरी शामिल नहीं है इसलिए दक्षिन अफरीका जाने से पहले आयर चिन्ना स्वामी स्टेडियम में बड़ी पारी खेलने की कोशिश करेंगी उन्होंने कुछ दिर पहले इवंडे वर्ल कप पे इस मैदान पर नीदर लाने खिलाब शटक भी लगाया था अयर की तरह चाहर ने भी चोटिल होने के बाद लंबे सबय तक भाहर रहने के बाद वापसी की है राइपूर में खेला गया मैच उनका T20 प्रारूप में भारत की तरफ से पिछे साल अक्टूबर के बाद पहला मैच था इस 31 साल के तेज गेन बाद से टीम डेविड और मैथी शॉट के विगेट लेकर प्रभाव डाला लेकिन उन्होंने अपने चार ओवर के कोटे में 44 रं दिये चिन्दा स्वामी स्टेडियम की फिच उनके अनुकूल नहीं हो सकती लेकिन अपने विविदेदा पूर्ण गेन बाद जी के कारण चाहर सफलता हासिल कर सकते हैं दक्षिन अफरीका के दोरे से पहले टीम परबंदन और स्पीनर वाशिंगटन सुन्दर को भी इस मैच मोगा दे सकता है वाशिंगटन भी पिछले कुछ समय से चोटों से प्रिशान चल लए है उन्हें बाए हाथ के स्पीनर अक्षर पटेल की जगए टीम में शामिल किया जा सकता है जिने दक्षिन अफरीका दोरे के लिए टीम में जगए नहीं मिली है भारत की तरफ से बल्ले बाजी में कप्तान सूरी कुमार क्या दाओ रितुराज कायकवाड, रिंकु सिंग येशश्च विजैस्वाल और इशान किशन ने अच्छा परदरशन किया है पिछले मैच में किशन के जगे खेलने वाले, जिते शर्मा ने भी अपनी बल्ले बाजी से छाप छोड़ी है गेन बाजी में रवी मिश्णोई ने अभी तक साथ विकेट लेकर अच्छा परदरशन किया है दूसरी तरफ उसले की टीम ने भी अभी तक अपरदरशन नहीं किया उसकी टीम जीत के साथ श्रंकला का अंत करके सब्देश लोटना चाहेगी भारत ने चोटे टी-ट्वेंटी मैच में उसले को 20 रन से पराजित किया अब सभी की नजरे 5 वी टी-ट्वेंटी पर टी गई है लोग जानना चाहते हैं कि बैंगलूर में किस तरह की पिछ होगी क्या यहां बड़ा स्कोर देखने को मिलेगा मोजूदा सिरीज के चुरुआती तीन मैचों में जिस तरह से दोनों टीमों ने बड़ा स्कोर बनाया था उसके मुकाबले राइपूर में छोटा स्कोर दिखा बैंगलूर में गेनबास बरपाई के कहरी या बल्ले बाजों के बल्ले से निकलेंगे खूबरन आईए जानते हैं बैंगलूर के एम चिनना स्वामी स्टेडियम ने अभी तक आठ इंटरनेशनल मैचों की मेजबानी की है इसके अलावा इस स्टेडियम में आईपल के मैच लगातार आयोजीत होते रही हैं यहां एक फ्लैट विकेट बल्ले बाजों के मुफीद रहा है यहां छोटी बाउंडरी है हाला कि हाल में जो मैच यहां खेले गए हैं उसमें हाई स्कोर और लो स्कोर मुकाबले देखने को मिले हैं वंडे वर्ल्लकप 23 के दोरान टीमें आसानी से 300 के पार पहुची है यहां चेज करने वाली टीम को पांच में जीत मिली है जबकि पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम दो मैचों में विज़ई रही है यहां उससे स्कोर 149 करहा उस एहन रोल आदा कर सकती है हाला कि देखा जाए तो टीम इडे की प्लेंग 11 बल्ले बाजी में कोई बदलाव नजर नहीं आता है जहां तक गेन बाजी की बात है तो इसमें वाशिगटन सुंदर को अक्षर पटेल की जगह मोका मिल सकता है तो आई एक नजर डालते हैं भारत के संभावित प्लेंग 11 पर तो आप भी इस खबर पर अपनी राय दीजे इस खबर को शेर कीजे और जड़े रखिए हटलाइन सु स्पोर्ट्स के साथ